Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। साथियों, आज भी आए हैं लेकर के आपके सम्मुख आपका अपना मनपसंद कार्यक्रम जिसका नाम है dainik rashifal. करेंगे उसके विषय में चर्चा आपके साथ, लेकिन उससे पहले देंगे आपको पंचांग के विषय में जानकारी। और ये बताना चाहते हैं कि ये पंचांग और आपका dainik rashifal दोनों दिनांक 17 सितंबर सन 2024 दिन मंगलवार विक्रम संवत 2081 के हैं। हिंदी का महीना चल रहा है भाद्रपद पक्ष शुक्ल पक्ष और आज तिथि होगी चतुर्दशी। नक्षत्र रहेगा शतभिषा और योग होगा धृति प्रातः सात बजकर अड़तालीस मिनट तक। उसके पश्चात शूल योग आरंभ होगा। करण होगा वणिज और राशि रहेगी आज कुंभ। चंद्रमा आज भी पूरे दिन कुंभ राशि में ही संचार करते रहेंगे। राहु काल की जो समय अवधि है वह आज शाम तीन बजकर उन्नीस मिनट से लेकर शाम चार बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगी और अभिजीत मुहूर्त की जो शुभ समय अवधि है वह प्रातः ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक रहने वाली है। इसके अतिरिक्त साथियों, आज अनंत चतुर्दशी व्रत भी है। आज ही के दिन गणपति जी की जो मूर्ति है उसका विसर्जन भी किया जाता है। भगवान श्री सत्यनारायण स्वामी जी का व्रत है और आज से ही पितृपक्ष यानी कि श्राद्ध प्रारंभ हो रहे हैं और आज पहला श्राद्ध है पूर्णमासी का, पूर्णिमा का। तो साथियों, ये थी जानकारी पंचांग के विषय में। अब करेंगे चर्चा आपके साथ आपके अपने dainik rashifal को लेके, जो कि पूर्ण रूप से ग्रह गोचर की वर्तमान स्थिति पर आधारित है। तो आरंभ करेंगे मेष राशि से, यानी कि जिनका एरीज साइन बनता है। साथियों, जैसा कि मैंने अभी पंचांग की जानकारी देते समय आपको कहा कि चंद्रमा पूरे दिन अपनी समराशि कुंभ में संचार करेंगे और कुंभ में उनके रहते हुए, क्योंकि शनिदेव भी वहीं पर हैं अपनी स्वयं की राशि में, तो ये विष योग का निर्माण बना हुआ है, हो रहा है। उसके कारण आपके धन के लाभ में वैसे तो रुकावट रहेगी, लेकिन अचानक अगर कहीं से भी धन आएगा तो अचानक धन की लाभ की प्राप्ति के भी योग बने हुए हैं। इसके अतिरिक्त आपका जो वर्क प्लेस है, जो कार्य क्षेत्र है, वहां पर भी थोड़ी कठिनाइयों का तो सामना करना पड़ेगा। रिजल्ट तो आपको मिलेंगे, अच्छे मिलेंगे, लेकिन उनके लिए थोड़ा सा आपको एक तरीके से जिसको कहते हैं ना, थोड़ा कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। थोड़े चैलेंजेस भी रह सकते हैं आपके लिए, थोड़ी विषमताएं भी रहेंगी, लेकिन अंततः गोत्वा आपको जो परिणाम है, रिजल्ट्स हैं, वो अच्छे मिलेंगे <clears throat> कुछ परेशानियों को फेस करने के उपरांत। आगे बात करते हैं वैवाहिक जीवन को लेके। वैवाहिक जीवन भी अब आपका धीरे धीरे एक तरीके से कहा जा सकता है कि उसमें सुखों में वृद्धि के संकेत मिल रहे हैं धीरे धीरे। बात करेंगे आगे स्टूडेंट्स की कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी पढ़ाई में बहुत अधिक परिश्रम करने की आवश्यकता है, तब कहीं जाकर के सामान्य परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। इसी प्रकार जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं मेष राशि के, उनको भी अपनी पढ़ाई को लेकर के कुछ अधिक अपना फोकस अपनी पढ़ाई पर रखना होगा, अगर आप चाहते हैं कि आपके भी परिणाम रिजल्ट्स जो हैं वो सामान्य तौर पे आपको प्राप्त हों। जहाँ तक आपके घर परिवार के सदस्यों का प्रश्न है, तो घर परिवार के सदस्यों के साथ बहुत ज़्यादा सौहार्दपूर्ण तो रिलेशन नहीं रहेंगे फैमिली मेम्बर्स के साथ, लेकिन हाँ ठीक ठीक चलेंगी चीज़ें आपके और उनके बीच में। लेकिन घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं उनका प्यार, स्नेह और आशीर्वाद आपको मिलता रहेगा और आपके जो पराक्रम है उसमें किसी प्रकार की कोई कमी आज के दिन भी नहीं रहेगी। और अगर आप पराक्रम करते हैं तो आप और बेहतर परिणामों की प्राप्ति अपने वर्क प्लेस में भी या कोई भी क्षेत्र है वहाँ पर कर सकते हैं या कर पाएंगे। बस अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का थोड़ा सा आज के दिन भी ध्यान रखने की रहेगी आपको आवश्यकता। और दूसरी ओर आपको अपने मान सम्मान में कमी ना आने पाए, इसके लिए आपको क्या उपाय करना है। सूर्यदेव को प्रातःकाल जल दें तांबे के पात्र से। ओम घृणी सूर्याय नमः, इस मंत्र की भी एक माला यानी कि 108 बार इसका जप साथ ही साथ करें। दूसरा मंत्र है आपके लिए ओम शु शुक्राय नमः, इस मंत्र का भी आपको जाप करना है आज के दिन एक माला। आगे बात करते हैं जो वृषभ राशि के जो हमारे जातक हैं जिनका कि टॉरस साइन है, तो साथियों मैं आपसे बताना चाहूँगा कि आपको भी अपने कार्य क्षेत्र से संबंधित कुछ अधिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन आपको परेशान होने की आवश्यकता इसलिए नहीं है, हम इसलिए कह रहे हैं ये बात कह पा रहे हैं क्योंकि कुछ खट्टे मीठे परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। देखिए, दिक्कतें, परेशानियां, चैलेंजेस वो तो आपके वर्क प्लेस में ज़रूर हैं, इस बात से तो हम इनकार नहीं कर रहे हैं आज के दिन, लेकिन थोड़े से कुछ आपके फेवर में जाएंगे रिजल्ट्स, कुछ आपके अगेंस्ट में जाएंगे, आपकी इच्छा के विरुद्ध। इस प्रकार की स्थिति बनेगी, यानी कि जिसको हम कहते हैं मिले जुले परिणामों की प्राप्ति के योग आपको वर्क प्लेस से संबंधित बन रहे हैं। अगर मैं विवाह की बात करूं, शादीशुदा जो हमारे जातक हैं उनका वैवाहिक सुखों में पूरा आप उनका लाभ लेंगे, वैवाहिक सुखों का, उसमें किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है। छोटी मोटी चीज़ें घर में होती हैं तो उनकी कोई ज़्यादा अहमियत नहीं होती, अगर आपस में प्यार बना हुआ है और प्यार आपके बीच में रहेगा।
बात करेंगे अब आपसे, आप जो स्टूडेंट्स हैं उनके विषय में। तो देखिए, स्टूडेंट्स को आज के दिन और थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है, फोकस करने की ज़रूरत है अपनी पढ़ाई पर, ताकि आपके रिजल्ट्स प्रभावित ना हो। उसके बाद थोड़ा धीरे धीरे स्थिति में थोड़ा सुधार होगा आज के बाद से, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा। बात करेंगे कि जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं, तो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स को भी अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो आपको सामान्य से मध्यम के बीच में परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। थोड़ा सा अपनी वाणी पर अंकुश लगा करके जरूर रखें। किसी से भी कोई बात करते हैं, चाहे घर में या घर के बाहर कहीं पर भी, तो बहुत सोच समझ करके करें। बिना सोचे समझे या अनायास ना चाहते हुए भी कोई भी बात आपके मुंह से ऐसी निकल सकती है कि जो आपके लिए दुखदाई हो सकती है, आपके लिए परेशानी का कारण बन सकती है। वैसे आपको बताना चाहेंगे कि देखिए, पराक्रम जो है उसमें कुछ कमी है, एनर्जी लेवल भी थोड़ा डाउन रहने की संभावना यहाँ पर बन रही है। तो अगर आप थोड़ा सा मेहनत करेंगे और अपना माइंड सेट करके अपना मेहनत की ओर थोड़ा ध्यान देंगे तो निश्चित रूप से आप कुछ और अच्छे बेहतर परिणामों की प्राप्ति कर सकते हैं, चाहे वो कोई भी क्षेत्र है। घर परिवार के सदस्यों के साथ भी जो रिलेशन है उनमें भी थोड़ी कड़वाहट या खटास की संभावना बनी हुई है। प्रिय साथियों, इनकम, धन का जो लाभ है वो आपको हो रहा है, होता रहेगा। अचानक धन के लाभ में वृद्धि के भी संकेत हैं, लेकिन आप अपने धन को अगर कहीं इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं, जो आपकी अर्निंग्स हैं, या उसको कहीं सेव करने की सोच रहे हैं, तो उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग करें और प्रॉपर प्लानिंग के साथ साथ किसी अच्छे एडवाइज़र से, एक्सपर्ट से भी एडवाइस लेकर ही ये कार्य करेंगे तो आपको अच्छा रिटर्न हासिल हो सकता है। उपाय आज के दिन आपको क्या करना है, तो प्रिय साथियों मैं बताऊंगा कि आप करें श्री कनक धारा स्तोत्र का पाठ। स्टूडेंट्स विशेष रूप से कनक धारा स्तोत्र का पाठ करें और सूर्य देव को जल देते हुए ओम ह्राम ह्रीम ह्रौम सह सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करें। अगर आपको ये मंत्र थोड़ा टिपिकल लगता है तो ओम आदित्याय नमः ये भी कर सकते हैं आप, एक माला यानी कि 108 बार ये करना है आपको। और माँ लक्ष्मी जी की कनक धारा स्तोत्र का पाठ करें, पूजा करें उनकी, अगर हो सके तो खीर का भोग लगाएं और उसको सभी में प्रसाद को वितरण करें उसका। बात करेंगे मिथुन राशि के जो जातक हैं जिनका जेमिनी साइन बनता है, तो साथियों आपके लिए मैं बताना चाहता हूं कि आपके भाग्य में थोड़ी अवरोध पैदा होंगे, भाग्य में कमी है, वरना अगर भाग्य में कमी नहीं होती तो आपके कुछ कार्य और ज़्यादा जल्दी, शीघ्रतापूर्वक और कुछ अच्छे ढंग से भी बन सकते थे, लेकिन थोड़ा भाग्य में अभी अवरोध आज के दिन भी है। आज के दिन के बाद थोड़ा सा उसमें इम्प्रूवमेंट होगा।
वैसे आप आपका जो सबसे प्लस पॉइंट है वो ये है कि आप काफ़ी अपनी मेहनत और पराक्रम और अपनी परिश्रम पर कुछ अधिक बल देंगे, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स लेकर के आएगा। और इस कारण से आप अपने भाग्य में जो अवरोध पैदा हो रहे हैं उनको भी कुछ हद तक दूर कर सकते हैं अपनी मेहनत से। साथियों, आपका जो कार्य क्षेत्र है वहाँ पर तो चैलेंजेज हैं ही, लेकिन जैसा मैंने अभी कहा कि आप अपनी मेहनत के बल पर काफ़ी चीज़ों को बदलने के लिए एक तरीके से सक्षम हैं और ये कार्य आप कर सकते हैं, अपने हक में अच्छे रिजल्ट्स ला सकते हैं। इनकम की मैं बात करूं तो इनकम सामान्य से मध्यम हो रही है। और प्रिय साथियों, जो स्टूडेंट्स हैं, जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं, उनकी बात करें तो उनको अभी आज के दिन भी अपनी पढ़ाई को लेकर के थोड़ी सी परेशानी रह सकती है या परिणाम जो है थोड़े नीचे स्तर पे आ सकते हैं पढ़ाई को लेकर के। और जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं उनकी बात करें तो देखिए, दिक्कतें परेशानियां तो आपके लिए भी कम नहीं है आज के दिन, लेकिन अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो कुछ सही रिजल्ट्स आपको मिल सकते हैं। वैवाहिक जीवन की मैं बात करूं तो वैवाहिक जीवन में भी आप मिथुन राशि के जो जातक हैं, थोड़ा सा तनाव, थोड़ी टेंशन रहने वाली है अभी भी, सुखों में कुछ कमी के संकेत हैं। लेकिन अगर मैं आपको उपाय बताऊंगा, वो उपाय आपने किया तो निश्चित रूप से आपके वैवाहिक जीवन में भी आप अपने आप को बेहतर महसूस करेंगे। तो साथियों, उपाय आपके लिए क्या बनता है? उपाय आपके लिए बनता है कि माँ भगवती जी की पूजा करना, माँ लक्ष्मी जी और माँ दुर्गा जी की पूजा करें आप, आपके सारे कार्य पूरे होंगे। और ओम अंग अंगारकाय नमः 108 बार इस मंत्र की एक माला 108 बार ये जप कर लें तो तनाव आपके वैवाहिक जीवन से भी दूर होगा और सारे कार्य आपके पूरे होंगे समय पर। आगे बात करेंगे कर्क राशि के जो जातक हैं, जिनका कैंसर साइन बनता है। तो साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि आपको अपने कार्यों के सिलसिले में कहीं दूर दराज की यात्राएं करनी पड़ सकती हैं एक तो, लेकिन ये यात्राएं जो आपको करनी पड़ेंगी इनके लिए भी अगर आप कोई बहुत अपेक्षा कर रहे हैं ऐसी यात्राओं से, तो वो अपेक्षा करना आपका, मैं तो कहूँगा कि एक तरीके से बेमानी वाली बात होगी, क्योंकि जो आप अपेक्षा कर रहे हैं उसके अनुसार आपको परिणाम प्राप्त होने की यहाँ पर कोई संभावना नज़र नहीं आती। अपितु अधिक परिश्रम की ओर ग्रहों का इशारा है कि आपको अधिक परिश्रम करना पड़ेगा। और कई बार क्या होता है, कुछ ऐसी चीज़ें सामने आ जाती हैं या ऐसी चीज़ें व्यक्ति को फेस करनी पड़ती हैं कि जिनको लेकर के व्यक्ति के पास कोई सॉल्यूशन भी नहीं होता।
और ये होता है कि हाँ ये तो भाई फेस करना ही है, कैसे भी हो। तो कुछ इस तरीके की समस्याएं आपके वर्क प्लेस में आपके लिए आपके सामने आएंगी, लेकिन आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, घबरान घबराना नहीं है इस बात को लेके अभी, क्योंकि ये समय कुछ समय तक ऐसा ही रहने वाला है। आज की ही बात नहीं कर रहे हैं, आगे की भी बता रहे हैं आपको। तो इसलिए आप थोड़ा सा कर्क राशि के जातकों से हम कहना चाहेंगे कि अभी थोड़ा सा अपने आप को मानसिक तौर पर तैयार कीजिए कि हाँ मुझे मैं हर तरीके के परेशानियों को फेस करने के लिए तैयार हूँ। हालांकि थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट आज के बाद कुछ ग्रहों की स्थिति जो बदल रही है उससे निश्चित रूप से कुछ ना कुछ लाभ आपको होने वाला जरूर है। जहां कुछ कमियां रहेंगी वहां कुछ लाभ भी होगा। तो परिस्थितियां बदल रही हैं आज के बाद, तो आप वैसे भी आपसे हम यही कहेंगे कि थोड़ा सा मानसिक तौर पे भी अपने आप को प्रिपेयर रखेंगे करेंगे तो अच्छा है कि भाई मुझे परिश्रम करना है, मेहनत करनी है और अपने कार्यों पर फोकस करना है। और देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप मार्केटिंग से जुड़े हुए हैं तो भाई दिन आपका है, आपको अच्छे ऑर्डर मिल सकते हैं, आप अपनी बातों से दूसरे व्यक्ति को कन्विंस कर सकते हैं बहुत आसानी के साथ, और जो भी आपको अपना प्रोडक्ट सेल करना है वो बहुत आसानी से कर सकते हैं और अपने टारगेट्स भी अचीव कर सकते हैं। आज का दिन भी आप कर्क राशि के जो जातक हैं, जो मार्केटिंग या सेल्स से रिलेटेड हैं, उनको अच्छे परिणामों की प्राप्ति होने की संभावना है। घर परिवार के सदस्यों के साथ भी सदा आपके अच्छे संबंध रहने वाले हैं, लेकिन जो आपके बड़े बुजुर्ग हैं उनके साथ थोड़ा सा खट्टे मीठे संबंध रहेंगे। कभी किसी बात पर थोड़ा सा नाराज़गी हो गई या थोड़ा मनमुटाव हो गया या थोड़ी देर बाद चीज़ें सब क्लियर होकर के फिर एक दूसरे के प्रति प्यार मोहब्बत, ये इस तरीके का चलता रहेगा आज के दिन आपके बीच में। स्टूडेंट्स को मैं यही कहूँगा जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं बहुत अच्छे रिजल्ट्स ला रहे हैं और अब ये लाते रहेंगे आप, लेकिन जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप थोड़ी भी मेहनत करेंगे तो अच्छे परिणाम ला सकते हैं, तो आप मेहनत पर भी थोड़ा ध्यान दीजिए। प्रिय साथियों, अगर मैं आपसे बात करूं आपके पराक्रम की, तो पराक्रम में कमी दिख रही है, विशेष रूप से आज के दिन, और थोड़ा सा आप ध्यान रखिए इस बात का, विशेष रूप से आज के दिन। और हम ये कह रहे हैं तो अपना जितना अधिक परिश्रम पर फोकस करेंगे, मेहनत करेंगे, उतने ही आप अपने भाग्य को भी बेहतर कर सकते हैं और अपने कार्यों को भी समय से पूरा करके वहाँ भी अच्छे परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। प्रिय साथियों, जहाँ तक आय का प्रश्न है, आय भी सामान्य या सामान्य से थोड़ी नीचे लेवल पे आपको होती हुई हमें दिख रही है। वैवाहिक जीवन सामान्य से मध्यम है।
प्रिय साथियों, अब आपको बताएंगे उपाय कि क्या उपाय करने से और आपको बेहतर परिणामों की प्राप्ति हो सकती है। तो सबसे अच्छी बात यह है कि एक तो इस मंत्र का आप जाप करें, कर्क राशि के जो जातक हैं, ओम क्राम क्रीम क्रोम सह भौमाय नमः, 108 बार प्रातःकाल इस मंत्र का जाप करें। और दूसरा करें ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः, एक माला इसकी। और बाकी ताकि आपके घर के बड़े बुजुर्ग भी आपसे प्रसन्न रहें और आपके सारे कार्य भी और आप स्वयं भी प्रसन्न रहें, तो उसके लिए भगवान शंकर जी के शिवलिंग पर जल, शुद्ध जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला करके उससे अभिषेक करें और वहीं बैठकर ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र की एक माला। आगे बात करते हैं सिंह राशि के जो जातक हैं, जिनका कि लियो साइन है। साथियों, आपके लिए आज के दिन भी, चाहे आप किसी भी क्षेत्र से हैं, चाहे आप सामाजिक क्षेत्र में हैं या आप अपने घर परिवार में हैं या आप अपने वर्क प्लेस पर हैं, कहीं पर भी अभी आपको मैं ये कह सकता हूं कि आप अपनी बुद्धि के द्वारा काफ़ी कुछ चीज़ें सब मतलब एक तरीके से उसको सही करने में काफ़ी सक्षम रहेंगे। जहां भी कुछ समस्याएं हैं वहां आप अपनी बुद्धि का पूरा सदुपयोग करेंगे और वहां से आप चीज़ों को अच्छी तरीके से उनको सेट कर सकते हैं और अपने अनुरूप चीज़ों को ढाल सकते हैं। इतनी इतनी इन चीज़ों, ऐसी सभी चीज़ों को सही करने के लिए आप काफ़ी सक्षम हैं सिंह राशि के जातक। वैसे थोड़ा सा इस बात का मैं आपको संकेत जरूर दूंगा और सुझाव भी दूंगा कि अपने घर परिवार के सदस्यों के साथ या किसी भी के भी साथ बाहर भी अच्छे संबंधों पर आपको बल देना चाहिए कि संबंध आपके और सबके बीच में अच्छे संबंध रहें। कोई भी ऐसी बात आपके द्वारा ना होने पाए, क्योंकि यहाँ पर पितृदोष का निर्माण हो गया है। तो पितृदोष के कारण आपके घर परिवार के जो बुजुर्ग हैं या आपके घर परिवार के जो सदस्य हैं उनके साथ भी मतभेद होने की यहाँ पर संभावना बन रही है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है और साथ ही साथ आपको अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है साथियों। और उसमें विशेष रूप से आंख या दांत से संबंधित भी समस्या आपको बन सकती है। हड्डियों से संबंधित भी समस्याएं हो सकती हैं, जैसे कि मान लीजिए डिस्क का स्लिप हो जाना या कहीं पर भी कोई, या घुटनों में प्रॉब्लम हो जाना, जोड़ों में प्रॉब्लम हो जाना शरीर में, तो इस तरीके की समस्या भी आपको फेस करनी पड़ सकती है। इसकी भी अच्छी खासी संभावना है, तो आप अपनी सेहत का भी बहुत अधिक ध्यान रखिएगा। जहाँ तक आपका वर्क प्लेस का प्रश्न है, तो वर्क प्लेस में भी सामान्य या सामान्य से नीचे रिजल्ट्स आपको मिल रहे हैं। लेकिन देखिए, आप कहेंगे कि मान सम्मान की बात हो रही है, तो देखिए मान सम्मान तो मिलता रहेगा और आप अपनी बुद्धि के द्वारा काफ़ी कुछ चीज़ें सही करने में सक्षम भी हैं, जैसा मैं बार बार बोल रहा हूँ। लेकिन जो रिजल्ट्स आपको अभी मिलने चाहिए, कुछ और ग्रहों की कमी के या कमजोरी के कारण वो अभी आपको रिजल्ट्स मिल नहीं पा रहे हैं, उनमें थोड़ा सा समय लगेगा।
प्रिय साथियों, जहां तक आपके धन का लाभ का प्रश्न है तो वो धन का जो लाभ है वो भी सामान्य रूप से ही हो रहा, होता हुआ नजर आ रहा है। फिर भी इतना कहेंगे कि मित्रों से थोड़ा सा दूरी बना करके रखें फिलहाल, क्योंकि अभी ग्रहों की स्थिति ऐसी नहीं है, अन्यथा आपको उसके लिए फिर परेशानी हो सकती है, मानसिक तौर पर परेशान हो सकते हैं मित्रों की ओर से। और अब आगे बताएंगे कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको क्या करना चाहिए। स्टूडेंट्स को भी अच्छी मेहनत करनी चाहिए, नॉर्मल एजुकेशन जो ले रहे हैं तभी बात बनेगी। और जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको सामान्य परिणामों की प्राप्ति के योग बने हुए हैं। और साथियों, एनर्जी लेवल भी थोड़ा सा नीचे है। तो अभी आज मैं कह सकता हूं कुल मिलाकर के जो सिंह राशि के हमारे जातक हैं, आज का जो दिन है आपके लिए वो सामान्य से मध्यम के बीच में है, रिजल्ट्स जो भी आ रहे हैं। उपाय आपको क्या करने चाहिए, सूर्यदेव को जल अवश्य दें तांबे के पात्र से, और ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का भी जाप करें। नहीं कर सकते हैं ओम आदित्याय नमः, इतना ही कर लीजिए जल देते देते 108 बार। अब दूसरा उपाय आपको क्या करना है प्रिय साथियों, दूसरा उपाय आप ये करें कि लाल रंग की मिठाई किसी भी धार्मिक स्थल पर जाकर के आप चढ़ाएं। जैसे हनुमान जी का दिन है तो हनुमान जी के श्री चरणों में आप बूंदी चढ़ाएं, बूंदी का प्रसाद चढ़ाएं और वहां पर सरसों के तेल का दीपक जला करके हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान जी की आरती करें। ये भी एक बहुत उत्तम उपाय है, आप इसको भी कर सकते हैं। और ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः एक माला इस मंत्र की शांति के साथ, बस हो गया आपका उपाय। आगे बात करते हैं कन्या राशि के जो जातक हैं उनके विषय में, जिनका विर्गो साइन है। तो साथियों बताना चाहेंगे कि देखिए, आपको मेहनत तो करनी ही है, बगैर मेहनत के तो बात नहीं बनेगी। अपने वर्क प्लेस की बात कर रहे हैं, और इतना भी ग्रहों का संकेत है कि अगर आप मेहनत कर रहे हैं और अच्छी खासी मेहनत कर रहे हैं, जो कि आप करेंगे भी, ये भी एक प्लस पॉइंट है। ऐसे भी ग्रह हैं जो आपको मेहनत करने में आपको सपोर्ट कर रहे हैं, तो आप मेहनत करने से पीछे नहीं हटेंगे, ये एक प्लस पॉइंट है। तो मेहनत भी करेंगे और मेहनत के साथ साथ जितने रिजल्ट्स आपको मिलने चाहिए थे उसके अनुपात में, उसके अनुसार, उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ थोड़ी कमी रहेगी रिजल्ट्स मिलने में। ये है आज के दिन का कार्य क्षेत्र का रिजल्ट। इनकम की अगर मैं बात करूं कि इनकम कैसी रहेगी, इनकम सामान्य रूप से होती रहेगी, कोई विशेष ऐसा भी नहीं है कि कोई बहुत विशेष धन का लाभ हो या आकाश आकस्मिक रूप से धन आपके पास आए प्रचुर मात्रा में, ऐसा भी नहीं है। सामान्य रूप से सामान्य मात्रा में धन का लाभ होता रहेगा। हाँ, आज के दिन भी आपसे मैं इतना गुजारिश करूंगा कि अपने विचारों को शुद्ध रखने की कोशिश करें। अगर आप अपने विचारों को शुद्ध रखेंगे तो बेहतर तरीके से प्लानिंग कर सकेंगे और उस प्लानिंग पर आप उसको जो भी प्लानिंग करेंगे उस पर एक्शन लेंगे, उसको इम्प्लीमेंट करेंगे तो रिजल्ट अच्छे मिलेंगे, अन्यथा परेशानी में पड़ सकते हैं। तो अपनी निगेटिविटी निकाल दीजिए दिमाग से।
और साथियों, वैवाहिक सुख मिलते रहेंगे, वैवाहिक सुखों का आनंद लेते रहेंगे, वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा आज के दिन भी आपके लिए, मैं तो कह सकता हूँ ये बात। और लेकिन बीच-बीच में हो सकता है कि आपका थोड़ा सा मिजाज में थोड़ी तब्दीली आए, यानी कि थोड़ा गर्म मिजाज जैसा होते हैं व्यक्ति, इस तरीके से, तो वहाँ पर थोड़ा सा माहौल में तनाव पैदा हो सकता है। तो उसके लिए मैं आपको उपाय दूंगा। वैसे स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स जितनी मेहनत करेंगे उसी के अनुसार पर रिजल्ट्स आएंगे जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं, और जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं उनके साथ भी कुछ इसी प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की संभावना है। प्रिय साथियों, उपाय आज के दिन आपको क्या करना है, तो एक तो करना है इस, जो अगर आप चाहते हैं कि आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रहे, सुखद रहे, तो सूर्य देवता को तो जल अवश्य देते रहें। ओम आदित्याय नमः, इस मंत्र का भी 108 बार जाप करें, जल देते देते तांबे के पात्र से एक चुटकी रोली मिला लें उसमें। और साथियों, साथ ही साथ अर्गला स्तोत्र का पाठ करें। दुर्गा सप्तशती में होता है अर्गला स्तोत्र, उसका भी पाठ आप करिएगा। 5-7 मिनट का पाठ है, वो हो जाएगा आराम से। और इस मंत्र की अगर आप वैवाहिक सुखों का आनंद चाहते हैं या वैवाहिक तनाव को कम करना चाहते हैं वैवाहिक जीवन में, तो फिर आप इस मंत्र का करें उच्चारण। ओम ह्रीं क्लीं हूं मातंगई फट स्वाहा। ओम ह्रीं क्लीं हूं मातंगई फट स्वाहा, एक माला 108 बार, तो आपके जो वैवाहिक जीवन में जो भी परेशानी दिक्कत है वो दूर होंगी। आगे बात करेंगे प्रिय साथियों, जो हमारे तुला राशि के जातक हैं, जिनका कि लिब्रा साइन बनता है। तो जो हमारे लिब्रा साइन के जातक हैं, सबसे पहले मैं बताऊंगा आपको अपने कार्य क्षेत्र में किस प्रकार के आज संभावना बन रही है रिजल्ट्स मिलने की। तो मिले जुले परिणामों के प्राप्ति के योग आज के दिन आपके लिए बन रहे हैं। लेकिन मिले जुले तो हमने कहा आपसे, लेकिन थोड़ी सी जो स्थिति रहेगी वर्क प्लेस में वो संघर्ष वाली रहने वाली है। थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ रहा है आपको और करना पड़ेगा आज के भी दिन। अगर आप ऐसा मान करके चलते हैं या सोच आप रखते हैं कि मुझे ज़्यादा कुछ करना ना पड़े और कुछ आराम से ही बैठे-बैठे ही थोड़े बहुत रिजल्ट्स मिल जाएं, तो उसकी संभावना बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल ना के बराबर। तो आपको मेहनत तो ज़रूर करनी पड़ेगी और मेहनत भी थोड़ी ज़्यादा मात्रा में, तब जाकर के मिले जुले परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं आपके लिए। धन का आगमन आपके हाथों में बराबर होता रहेगा और आप अपने धन को सही जगह पर कैसे कहाँ संचय करना है, इन्वेस्ट करना है, वो भी सही प्लानिंग करके करेंगे, उसका भी अच्छा लाभ लेंगे। अब मैं आपसे बताना चाहूँगा कि वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। तो प्रिय साथियों, वैवाहिक जीवन भी सामान्य ही रहने वाला है। जैसे कि रूट मतलब एक तरीके से रूटीन होता है लाइफ का, सामान्य तौर से दिन निकलेगा वैवाहिक जीवन में। कोई विशेष ऐसा नहीं है कि कोई आपका कहीं कोई प्रोग्राम बने या उनके साथ या उन उसका आनंद लें, ऐसी स्थिति नहीं है। नॉर्मली जैसे दिन निकलता है, लाइफ चलती है, ऐसे ही आज का दिन आपका वैवाहिक जीवन भी रहने वाला है। मैं आपसे बात करूंगा जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स जो हैं वो अपनी पढ़ाई में जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं मध्यम परिणामों की प्राप्ति कर पाएंगे। और जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं, अधिक मेहनत करनी पड़ेगी तब जाके सामान्य से मध्यम के बीच में रिजल्ट्स आने की संभावना बन रही है। प्रिय साथियों, घर परिवार के सदस्यों के साथ बहुत अच्छे रिलेशन आपके रहने वाले हैं। थोड़ा सा जो बड़े बुजुर्ग हैं वो किसी ना किसी बात को लेकर के आपसे नाराज़गी अपनी जाहिर कर सकते हैं। और छोटी दूरी की यात्राएं करने से जरूर बचें, बड़ी दूरी की यात्राएं करने से भी तुला राशि के जातक बचें। हमारे कुछ तुला राशि के जातक जो हैं उनको हम ये भी सलाह देंगे कि अगर आपको यात्रा करनी है तो 18 के बाद, 18 सितंबर के बाद आप करें तो थोड़ा सा ठीक रहेगा। अभी यात्रा करेंगे तो परेशानियां ज़्यादा फेस करनी पड़ेंगी और उसका लाभ भी कुछ विशेष आपको प्राप्त नहीं होगा। तो साथियों, अब आपको बताने जा रहे हैं कि आपके जो संतान है, संतान के द्वारा भी मिले जुले परिणामों की प्राप्ति माता पिता को होने वाली है। शत्रु आपके विरोधी जो हैं वो शांत रहेंगे, वो कोई भी ऐसा कार्य नहीं करेंगे जिससे कि आपको परेशानियों का सामना करना पड़े। लेकिन साथियों, इतना ज़रूर है कि देखिए, एक तो एक तो आप अपने स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखिए और किसी के साथ भी कोई भी आप कहीं पर अगर कोई वाद विवाद दो आप व्यक्तियों के बीच में हो रहा है तो आप वहाँ बीच बचाव कराने के लिए बिल्कुल ना खड़े हो जाएं। वहाँ से आप दूरी बनाएं, अपने आप को अलग हटाएं। अगर आपने बीच बचाव कराने की कोशिश की या उनके बीच में आने की कोशिश की तो आप स्वयं भी परेशानी में फंस सकते हैं। ये ना सोचें कि भाई चलिए इनका फैसला करा देते हैं, आप भी लपेटे में आ सकते हैं। तो इसीलिए कहीं पर भी किसी प्रकार का कोई वाद विवाद आप देखते हैं, वहाँ से अपने आप को दूर कर लीजिए। उपाय आज के लिए आपके लिए क्या बनता है, तो मैं आपसे यही कहूँगा, ओम शू शुक्राय नमः, इस मंत्र की एक माला अवश्य करें। सूर्यदेव को जल दें, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, चाहे प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर सूर्यदेव को अर्घ दे के, चाहे 10 मिनट या 15 मिनट ही करें आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ, लेकिन जरूर करें। और साथियों, ताकि आपका भाग्य में भी अवरोध ना ज़्यादा पैदा हो, उसके लिए हनुमान जी की पूजा अवश्य करें। गुड़ और चने का प्रसाद चढ़ाएं हनुमान जी के श्री चरणों में। सरसों के तेल का दीपक जला करके वहां पर करें हनुमान स्तोत्र का पाठ, आपके हो जाएंगे सारे कष्ट दूर।
क्योंकि घर परिवार के जो सदस्य हैं उनके साथ तो हमने बताया कि आपके अच्छे रिलेशन रहेंगे, लेकिन थोड़ा सा बुजुर्ग जो है वो आपसे नाराज रह सकते हैं, नाराजगी जाहिर कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप हनुमान जी की पूजा करते हैं तो आपका वैवाहिक जीवन में भी अच्छा सुधार होगा, वैवाहिक जीवन और अच्छा लीड कर पाएंगे और भाग्य में भी प्रगति होगी, उन्नति होगी। आगे बात करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए जिनका स्कॉर्पियो साइन है। प्रिय साथियों, सबसे बड़ी बात यह है कि एक तो आपका अपना ज्ञान आपके बहुत काम आएगा आज के दिन। जो भी आपके पास पर्याप्त मात्रा में ज्ञान है अपने क्षेत्र से संबंधित, उसका आपको लाभ भी मिलेगा और दूसरे लोग भी आपके इस ज्ञान से काफ़ी प्रभावित रहेंगे। और इसी कारण चाहे वो आपके जूनियर हैं, सीनियर्स हैं, जो भी हैं, आपके कार्यों की जो तौर तरीके हैं करने के, उनसे भी बहुत खुश रहेंगे, आपके ज्ञान से भी खुश रहेंगे और आपकी पदोन्नति के भी यहाँ पर योग बनते हुए दिख रहे हैं। तो साथियों, लेकिन पदोन्नति तभी संभव है कि जब आप अच्छा परिश्रम भी करें ज्ञान के साथ साथ। यहाँ पर कुछ परिश्रम में कमी दिखती है। अगर आप परिश्रम उतना नहीं कर पाएंगे तो चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं उनकी गति, उनकी जो स्पीड है उसमें कमी आ सकती है। और साथियों, यूं तो थोड़ा सा आज के दिन आपको अपने कार्य क्षेत्र में एफर्ट भी कुछ अधिक डालने की आवश्यकता पड़ सकती है अपने कार्यों को करने के लिए। मित्रों के साथ भी थोड़ा सा संबंध कड़वे रह सकते हैं, तनावपूर्ण रह सकते हैं, या उनकी ओर से कोई ऐसा कुछ उनका व्यवहार ऐसा हो सकता है आपके प्रति कि आपको थोड़ा सा सोचने पर मजबूर कर दे। तो ये सब ग्रहों का खेल है। तो थोड़ा सा मित्रों से भी दूरी बनाएं ताकि संबंध जो है वो बने रहें, क्योंकि अभी ग्रहों का स्थिति अनुकूल नहीं है। और जो हमारे आप, मैं यही कहूँगा कि धन का जो लाभ की बात हो रही है, तो धन का लाभ में भी थोड़ी रुकावट है। और जब क्योंकि आप वृश्चिक राशि के जातक, अभी स्थिति में थोड़ी सुधार होने में अभी थोड़ा सा समय लगेगा, तो चीज़ें सुधरेंगी अभी धीरे धीरे। अब शुरुआत हो रही है, हो जाएगी आने वाले कल से। तो आप निराश ना हो, परेशान ना हो। घर परिवार के सदस्यों के साथ भी थोड़ा तनावपूर्ण एटमॉस्फेयर दिख रहा है। किसी भी बात को लेकर तनाव पैदा हो सकता है आपके बुजुर्गों के बीच में, आपके घर के दूसरे सदस्यों के बीच में। और जो आपका पराक्रम है, पराक्रम भी सामान्य ही रहेगा, ना तो बहुत अधिक ना बहुत कम। उपाय आपको क्या करने चाहिए? सूर्य देव को अवश्य जल दें, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें और इसी के साथ साथ मां लक्ष्मी जी की पूजा करें, श्री सूक्त का पाठ करें।
तो आप अगर ये उपाय करते हैं और अपना वैवाहिक जीवन भी सुधारना चाहते हैं तो मेरे प्रिय साथियों, एक मंत्र आपको और दे रहे हैं, ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम से गुरुवे नमः। अगर ये भी मंत्र आप करते हैं तो आपके लिए बहुत चीज़ों में आपको घर परिवार के सदस्यों के साथ भी हर तरीके से आपके लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। आगे बात करेंगे धनु राशि के जो जातक हैं जिनका कि सेजिटेरियस साइन बनता है, तो सबसे पहले बात करेंगे आपके अपने वर्क प्लेस की। तो प्रिय साथियों, वर्क प्लेस में जो अभी परिस्थितियां आपके थोड़ा प्रतिकूल, प्रतिकूल का मतलब थोड़ी अगेंस्ट है सिचुएशन, सिचुएशन फेवरेबल नहीं कही जा सकती। और बस आज के दिन आपको थोड़ा सा और इंतजार करना है, उसके बाद चीज़ें थोड़ा सा नॉर्मल होंगी। कुछ जो अभी परिस्थितियां बिगड़ रही हैं उनमें कमी आएगी आज के दिन के बाद। तो आप निराश ना हो, परेशान ना हो, और सुख सुविधाओं का तो लाभ आप बराबर ले रहे हैं, वो मिलता रहेगा। जहां तक इनकम का प्रश्न है तो इनकम में भी कुछ कमी के संकेत बन रहे हैं, धन के लाभ में कमी, और मामूली आप धन का संचय कर सकते हैं एक थोड़ी सी मात्रा में, चाहे उसको इन्वेस्ट करें चाहे उसका सेविंग करें उसको। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन में भी थोड़ा आप धनु राशि के जातकों के लिए टेंशन दिख रहा है। तो आपको जो स्टूडेंट्स हैं वो क्या करें, उनको उनको भी सामान्य ही रिजल्ट्स मिलने की संभावना है। जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं, वे जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी मध्यम या मध्यम से थोड़ा सा ऊपर रिजल्ट्स मिल सकते हैं यदि आप बराबर अपनी पढ़ाई पर फोकस कर रहे हैं। तो साथियों, घर परिवार के सदस्यों के साथ भी सामान्य ही संबंध दिख रहे हैं। तो कुल मिलाकर के आज का जो दिन है वो एक एवरेज दिन मुझे लग रहा है। खान पीन का जरूर ध्यान रखें, अन्यथा सेहत बिगड़ सकती है, इसकी भी संभावना है। उपाय आज के दिन आपको क्या करना चाहिए, तो एक तो सबसे बड़ी बात तो यह, हनुमान जी की पूजा करना आपके लिए बहुत सर्वोत्तम उपाय रहेगा। हनुमान जी की पूजा कैसे की जाए, तो हनुमान जी की पूजा आज हनुमान जी का ही दिन है, सिंदूर का चोला चढ़ाएं आप हनुमान जी की प्रतिमा पर, और वहीं सरसों के तेल का दीपक जलाएं और वहीं बैठ करके आप हनुमान चालीसा का पाठ करें, बजरंग बाण का करें, हनुमान अष्टक करें और अंत में करें हनुमान जी की आरती। एक तो उपाय हो गया ये। दूसरा उपाय वो ये है कि माँ लक्ष्मी जी की पूजा करना है, और माँ लक्ष्मी जी की पूजा करने के लिए श्री लक्ष्मी स्तोत्रम का पाठ और अंत में माँ लक्ष्मी जी की आरती, ये आप करिएगा।
और सूर्यदेव को जल प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर के देना बिल्कुल ना भूलें। अब आगे बात करेंगे मकर राशि के जो जातक हैं उनके विषय में, यानी कि जिनका कैप्रिकॉर्न साइन बनता है। तो साथियों, सबसे पहले आपकी बात चर्चा करेंगे आपके अपने करियर को लेके, आपका प्रोफेशन को लेके, वर्क प्लेस को लेके आज का दिन कैसा रहने वाला है। तो सामान्य से थोड़ा सा नीचे रहेगा, सामान्य से थोड़ा सा नीचे, लोअर साइड। रिजल्ट्स जो मिल रहे हैं आज बहुत रिमार्केबल अचीवमेंट भी नहीं है, और ऐसा भी नहीं है कि चलो भाई रिमार्केबल अचीवमेंट तो बहुत दूर की बात हो गई, ऐसा भी नहीं है कि चलो गुड रिजल्ट्स आ रहे हैं, अच्छे आ रहे हैं। मैंने सामान्य कहा है, एवरेज और बिलो एवरेज, ये स्थिति आपके वर्क प्लेस से संबंधित रिजल्ट्स में रहने वाली है। भाग्य का सपोर्ट आपको आज भी एक तरीके से बहुत कम मात्रा में है, लेकिन पराक्रम में थोड़ी वृद्धि हो रही है, ये एक अच्छा प्लस पॉइंट है। चलिए कोई बात नहीं, मेहनत करेंगे तो उसका रिजल्ट्स आज नहीं तो कल मिल जाएंगे। जरूरी नहीं है उसके रिजल्ट्स आज ही मिले, वो दो दिन बाद भी मिल सकते हैं, बीस दिन बाद भी मिल सकते हैं। तो इसलिए मेहनत करना कोई गलत कार्य नहीं है साथियों। तो अपने मेहनत पर तो ज़रा फोकस आपको करना ही चाहिए, करना पड़ेगा। अब बात करेंगे वैवाहिक जीवन को लेकर के, तो वैवाहिक जीवन भी सामान्य से मध्यम है। और स्टूडेंट्स की अगर बात करें तो देखिए, जो स्टूडेंट्स हैं उनको अगर आप अपनी पढ़ाई पर फोकस कर रहे हैं, नॉर्मल एजुकेशन जो ले रहे हैं, तो आपको सामान्य रूप से रिजल्ट्स मिलेंगे उसके आसपास। और हायर स्टडीज़ करने वालों की तो स्थिति और भी ज़्यादा कमज़ोर दिख रही है, क्योंकि वहाँ पर शुक्र जो है वो नीच अवस्था में है और अस्त अवस्था में है, साथ में सूर्य भी पहुँच गए वहाँ। तो यहाँ पर जो है हायर स्टडीज़ करने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको उनके मान सम्मान में भी कमी आ सकती है, कोई आक्षेप आपके ऊपर ना लग जाए, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। भाग्य में तो कमी है ही है, साथ में ये भी चीज़ें हैं जो अभी हमने आपको बताई हैं। और साथियों, घर परिवार के सदस्यों के साथ जो आपके रिलेशन है वो सामान्य ही रहेंगे। तो आज का दिन कह सकता हूं मैं मकर राशि के जातकों के लिए धन का लाभ तो अच्छी मात्रा में होता हुआ दिख रहा है, लेकिन जो सेविंग्स हैं वो नॉर्मल वे में ही होंगी। और घर परिवार के जो सदस्य हैं, मैंने उनके साथ भी कहा कि नॉर्मल रिलेशनशिप रहने वाली है। जो आपका पराक्रम है वो अच्छा रहेगा। उपाय आज के दिन आपको क्या करना है, तो एक तो साथियों आप गुड़ का दान करें आज, गुड़ का दान। अगर गुड़ का दान किसी धार्मिक स्थल में जाकर के करेंगे तो बहुत अच्छी बात है।
साथ ही कुछ सफ़ेद चीज़ों का भी दान करके आएँ, जैसे दूध है, दही है, चावल है, ऐसी चीज़ें सफ़ेद चीज़ लिक्विड फॉर्म में करें। कन्याओं को दूध दही खिलाएं, सफ़ेद मिठाई खिलाएं, सफ़ेद रुमाल उनको गिफ्ट में दें। इससे आपके ग्रह जो हैं वो बेहतर होंगे। जो कमज़ोर हैं, जो रिजल्ट देने में सक्षम नहीं है इस समय, उनको मजबूती मिलेगी इन उपायों को करके। तो ये उपाय आप जरूर करें। सूर्यदेव को भी जल अवश्य दें और अगर आप कर सकते हैं तो एक माला ओम बृहम बृहस्पतये नमः इस मंत्र की भी जरूर करें। अब आगे बात करते हैं कुंभ राशि के जातकों को लेकर के, जिनका कि एक्वेरियस साइन है। तो प्रिय साथियों, जिनका एक्वेरियस साइन बनता है, आपके लिए बताना चाहूँगा कि वैवाहिक जीवन आपका एक तरीके से सामान्य से मध्यम रहने की संभावना है, लेकिन दूसरी ओर जीवन साथी के हेल्थ को लेकर के भी समस्या बन सकती है, तो ध्यान रखिएगा उनके स्वास्थ्य का। और अपना भी स्वास्थ्य आपका नरम गरम रहेगा। वर्क प्लेस की बात कर लेते हैं। वर्क प्लेस में चुनौतियां तो आएंगी, परेशानियां भी आएंगी छुटमुट, लेकिन आप अपनी जगह पर कायम रहेंगे, अपने ट्रैक पर आप लगातार आगे बढ़ते रहेंगे। परेशानियों के और चैलेंजेस के बावजूद आगे अग्रसर रहेंगे। वैसे धन के लाभ में कमी के संकेत हैं और स्टूडेंट्स जो हैं, जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं, उनको भी अत्यधिक मेहनत करने के पश्चात सामान्य परिणामों की प्राप्ति के योग हैं और इसी प्रकार हैं हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स के लिए। घर परिवार के सदस्यों की अगर बात की जाए तो मैं तो आपसे इतना ही कह सकता हूं प्रिय साथियों कि देखिए, घर परिवार के, के जो सदस्य हैं, विशेष रूप से जो आपके घर के बड़े हैं, उनका आपके साथ तालमेल में कमी होना ये जाहिर कर रहा है ग्रहों के द्वारा, इससे जाहिर हो रहा है। और दूसरा, स्ट्रेट फॉरवर्ड होना या फिर कुछ भी जो मन में आता है किसी के लिए भी कुछ भी ऐसा बोल देना बिना सोचे बिना समझे, उससे भी व्यक्ति क्या करता है, अपने दुश्मन अधिक पैदा कर लेता है, अपने लिए नुकसान करता है ऐसा करके। तो इन बातों का ध्यान रखिएगा और आप थोड़ा सा अपने वैवाहिक जीवन को लेकर के जो दार्शनिक विचार जैसे होते हैं, कुछ इस तरीके के विचार भी आपके मन में रह सकते हैं, इसकी भी संभावना है। वैवाहिक जीवन मैंने कहा कि सामान्य से मध्यम रहेगा। पराक्रम जो है वो कैसा रहेगा? पराक्रम भी मध्यम ही लेवल पर चलता रहेगा, मध्यम या उससे थोड़ा नीचे।
उपाय आज के दिन आपको क्या करना है? तो साथियों, एक तो उपाय आप सूर्यदेव को तो जल देते ही रहें, हम तो सभी से ही कह रहे हैं सूर्यदेव को जल दें, क्योंकि सूर्य की स्थिति कमजोर है और अभी और होगी आगे। और सूर्यदेव को जल देने के साथ साथ उसमें एक चुटकी रोली मिला करके और हो सके तो गड़हल का फूल मिला करके तब अर्घ देना है आपको सूर्यदेव को। और जब अर्घ देना है तो ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र की एक माला आपको 108 बार वहीं खड़े होकर के करना है। तो साथियों, दूसरा उपाय आपके लिए क्या बनता है? दूसरा उपाय आपके लिए बनता है कि आप जो हमारे स्टूडेंट्स हैं या जो रोजगार से जुड़े लोग हैं, बड़े फैसले लेना चाहते हैं, नहीं ले पा रहे हैं या लेने में सक्षम नहीं है, ऐसे लोगों के लिए क्या करना है, उनको सिर्फ और सिर्फ हनुमान जी की पूजा करनी है। हनुमान जी की पूजा अगर आज मंगल का दिन है, लाल वस्त्र धारण करके हनुमान जी की प्रतिमा पर जा करके आप चोला चढ़ाएं संध्या समय आफ्टर सनसेट, और वहीं बैठ करके फिर आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। और अगर हनुमान चालीसा का पाठ आपने 9 बार कर दिया बैठ करके, तो आपके मान के चलिए आपका काफ़ी कार्य सुधर जाएंगे, काफ़ी कार्य आपके सही डायरेक्शन में चलेंगे। तो ऐसी स्थिति आपकी मुझे यहाँ पर दिख रही है। उपाय आपको बता दिया हूँ, और एक उपाय आप और करिएगा जिसकी आपको सख्त आवश्यकता है साथियों, और वो उपाय है कि आप गाय को गुड़ खिलाएं। गाय को गुड़ खिलाना है, घर से निकलना है तो उससे पहले गाय को गुड़ खिला के आए। आगे बात करेंगे मीन राशि के जो जातक हैं जिनका कि पाइसेस साइन बनता है। तो साथियों, विचारधारा में तब्दीली आ रही है धीरे धीरे और पॉजिटिव सोच की तरफ आप बढ़ रहे हैं, बढ़ेंगे अभी। लेकिन ये आज आज के दिन ही कुछ इसका ज़्यादा प्रभाव रहेगा। अगर मैं बात करूं आपसे आपके करियर को लेके कि करियर आपका कैसा रहेगा, तो साथियों करियर में भी समस्याएं अधिक दिख रही हैं। इतने चीज़ें आसान नहीं लग रही हैं जितना कि ऊपर से देखने में, चार्ट के देखने से लगता है। परेशानियां तो हैं करियर में है। ये कौन साहब हैं मैं नहीं जानता, मीन राशि के जो भी साहब हैं, कोई भी हैं, आप कोई भी हो सकते हैं, किसी की भी मीन राशि हो सकती है। तो जिनकी भी मीन राशि है मैं उनकी बात कर रहा हूँ, इन जनरल कर रहा हूँ कि हमारे जो भी मीन राशि के जातक हैं उनको अपने वर्क प्लेस में थोड़ा चैलेंजेज अधिक रहेंगे। लेकिन जैसा मैंने कहा कि सोच अच्छी हो ना तो चैलेंजेज कितने ही हों, व्यक्ति सब झेल भी लेता है, फेस भी कर लेता है। तो यहाँ पर कुछ ऐसे ही सर्कमस्टांसेस अब आपके साथ बन रहे हैं।
मेहनत से पीछे नहीं हटना है, मेहनत आप करते रहिए, भाग्य आपको सपोर्ट अवश्य करेगा, ये मैं आपसे कह सकता हूं मीन राशि के जातकों को। अगर आप परिश्रम कर रहे हैं, परिश्रम पर बल दे रहे हैं, तो भाग्य आपके साथ साथ चलेगा, आपकी परछाई बनके, ये मत भूलिएगा। अब आप कोई भी हो सकते हैं, मीन राशि किसी की भी हो सकती है, मैं किसी पर्टिकुलर यहाँ पर व्यक्ति की बात नहीं कर रहा हूँ। तो इस बात पर आपको ध्यान देना होगा। छोटी दूरी की यात्राएं करेंगे तो थोड़ा उसमें लाभ में कमी रहेगी या थोड़ी परेशानियां भी उठानी पड़ सकती हैं। इसी प्रकार लॉन्ग डिस्टेंस जर्नी करेंगे तो वहाँ पर भी थोड़ी दिक्कतें आज के दिन तो कुछ थोड़ा ज़्यादा ही रह सकती हैं। लेकिन आपका स्वास्थ्य भी थोड़ा सा डाउन रह सकता है आज के दिन, थोड़ा सा। और वैवाहिक जीवन की मैं बात करूं तो वैवाहिक जीवन में भी परिस्थितियां जो हैं वो आपके प्रतिकूल दिखती हैं, अनुकूल नहीं है। मतलब परिस्थितियां जब अनुकूल नहीं होंगी, निश्चित रूप से कुछ ना कुछ समस्याएं होंगी, बनेंगी। ऐसी ही स्थिति आपके केस में भी लग रही है। तो मैं आपको उपाय बताऊंगा कि उपाय आप क्या करें। स्टूडेंट्स को भी मिले जुले परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं, लेकिन जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं मीन राशि के जातक, उनको अच्छे परिणामों की प्राप्ति यहाँ पर होती दिख रही है। साथियों, धन के लाभ की अगर मैं बात करूं तो धन का लाभ भी सामान्य रूप से आपको हो रहा है। तो साथियों, अगर आप कोई प्रॉपर्टी को लेते हैं, बेचते हैं, खरीदते हैं या बेचते हैं आज के दिन, तो उसमें कोई ना कोई विवाद भी आपके साथ लग सकता है, इसका भी ध्यान रखिएगा। अभी हाल फिलहाल जब तक हम ना कहें तब तक आप अपने प्रॉपर्टी को सेल करने में या परचेज करने में हाथ ना डालें, अन्यथा कोई ना कोई विवाद गिफ्ट में मिलेगा आपको। तो यहाँ पर उपाय आप क्या करें, सूर्यदेव को जल अवश्य दें, अर्गला स्तोत्र का पाठ करें, दुर्गा सप्तशती में होता है अर्गला स्तोत्र, वो करना है आपको। और इस मंत्र का जाप करें वैवाहिक संबंधों को बेहतर बनाने के लिए। ओम ह्रीं क्लीं हूं मातंगई फट स्वाहा, ओम ह्रीं क्लीं हूं मातंगई फट स्वाहा, इस मंत्र की 108 बार एक माला ये आपको जाप करना है। और मां लक्ष्मी जी की पूजा, लक्ष्मी चालीसा का पाठ, मां लक्ष्मी जी की आरती, ये भी आप अवश्य करें। और सूर्यदेव को जल जो हमने कहा है वो तो आपको देना ही है तांबे के पात्र से।
ये कार्य आप जरूर करें प्रिय साथियों। अगर आप इतना भी कर लेंगे तो भी काफ़ी गनीमत रहेगी। अगर आप थोड़ा सा गुड़ का दान कर सकते हैं धार्मिक स्थल पर जाके तो और भी अच्छा रहेगा। गुड़ का दान, गुड़ का दान, साथ में कनक गेहूं जिसको कहते हैं, ग्रेन बोलते हैं, वो भी दान करें आप। लाल चीज़ों का दान करें। लाल रंग की जो वस्तुएं होती हैं, पदार्थ होते हैं, जैसे कि मिठाई है, लाल वस्त्र हैं, कपड़े हैं लाल, लाल रंग के फल हैं, ऐसी चीज़ों का भी धार्मिक स्थल पर जाके दान करके आएँ तो उसके भी आपको अच्छे परिणाम प्राप्त जरूर होंगे। तो साथियों, ये था आप मीन राशि के जातकों का। तो अभी हमने जो चर्चा की वो मेष से लेकर मीन राशि तक के सभी जातकों के विषय में 17 सितंबर 2024 दिन मंगलवार विक्रम संवत 2081 को लेकर के थी चर्चा। और हमने इस dainik rashifal के माध्यम से आप सभी को ये बताने की कोशिश की कि आज का दिन आप सभी का कैसा रहने वाला है। और अगर आपको ये चर्चा पसंद आई है तो वीडियो जरूर लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथियों, अधिक से अधिक मात्रा में यदि आप इस वीडियो को दूसरे लोगों के साथ शेयर करते हैं तो वे लोग भी इस जानकारी का लाभ ले सकेंगे। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले समय में, दिनों में जो भी हमारे वीडियोज़ एस्ट्रोलॉजी को लेकर के बनते हैं वे सभी आप तक विद नोटिफिकेशन समय रहते पहुंच जाएं, तो उसके लिए बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए। जी हाँ, तो साथियों, इसी के साथ अब हम अपने इस कार्यक्रम का करेंगे समापन और अपने आप जितने भी हमारे आप जातक हैं, मित्रगण हैं, उनसे लेंगे इजाज़त। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।